आज हम लोग बनाएंगे सूजी से dhokla बनाएंगे, वो भी बीच में हम ऐसा मसाला डालेंगे जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। यम्मी कुक में आपका स्वागत है, मैं हूँ छाया। वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। यहाँ पे एक कप मैंने दही ले लिया है, उसके साथ मैंने आधा कप पानी ले लिया है। ये मेज़रमेंट आप सही तरह से करोगे तो आपका dhokla बहुत अच्छा बनेगा। इसको अच्छे से हमको मिक्स करना है, एक छाछ जैसा फॉर्म में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक कप मैं सूजी ले लूँगी, उसको भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे हम मिक्स कर दिया है मैंने। अभी इसके साथ हम लोग लेंगे नमक। तो नमक आप आपके हिसाब से ले सकते हो, टेस्ट के हिसाब से लेना है हमको। उसको वापस हम मिक्स कर देंगे और इसको दस मिनट के लिए हम ढक के छोड़ देंगे। तब तक में हम इसके बीच में जो चटनी बनाएंगे वो बनाएंगे। तो दो टमाटर लिया है मैंने, चार से पाँच कली लहसुन ले लिया है और चार सूखी वाली मिर्ची को मैंने गर्म पानी में बॉईल कर दिया है, उसके बाद मैंने लिया है। और इसको अच्छे से मिक्स करके घुमा देंगे। तो यहाँ पे एक चटनी रेडी हो जाएगी, जिसको हम बीच में डाल के बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। ये रेडी हो गई है। अभी हमने जो गोल बनाया है उसको खोल के देखेंगे तो ये दस मिनट के बाद एकदम बढ़िया से ये गोल रेडी हो गया है। हमको ऐसा ही चाहिए। उसके बाद इसको तीन पार्ट में हम डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कप ले लिया है, उसमें दो ढाई चमचा जितना लेंगे हम गोल, तो दोनों में इक्वल लेना है। तो यहाँ पे मैंने रेडी कर दिया है। अभी ये तीसरा पार्ट मैंने रख दिया है। अभी हम इसका dhokla बनाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग जो एक पार्ट दिया था उसमें हम चटनी डाल देंगे ताकि एकदम बढ़िया से टेस्ट आएगा और खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम लोग। तो इसको अच्छे से घुमा देना है और पूरी चटनी हम इसमें ले लेंगे ताकि एकदम बढ़िया से टेस्ट आएगा।
अभी जो बर्तन में हम बनाने वाले हैं उसमें थोड़ा ऑयल डाल देंगे और अच्छे से सब जगह पे फैला देंगे। तो एकदम बढ़िया से हमको सारी जगह पे फैलाना है। और उसके बाद हम एक पार्ट लेंगे गोल का, उसके अंदर हम आधा स्पून eno डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे हम मिक्स करके उसको जिसमें बनाना है वही बर्तन में हम डाल देंगे। तो इसको हम घुमा देंगे और इसको हम एक कढ़ाई ले लेंगे, उसके अंदर गर्म पानी करने के लिए रख देंगे और ये बाउल रख देंगे और इसको स्टीम करने के लिए रखेंगे। इसको हम करीब पाँच से सात मिनट लगेगा क्योंकि ये टाइम लेता है। तो ये रेडी हो गया है। अभी इसके अंदर हम जो गोल डालने वाले हैं उसमें भी हम थोड़ा सा नमक पहले डालेंगे क्योंकि हमने चटनी में नमक नहीं डाला था। उसके बाद इसमें भी आधा स्पून हम eno ले लेंगे और इसको अच्छे से घुमा देंगे। तो हमको ज़्यादा नहीं घुमाना है इसमें। उसके बाद हमने जो बनाया था उसमें ही हम ऐड कर लेंगे। तो ये भी हम पाँच से सात मिनट तक इसको पकाएंगे हम। तो इसको भी हमको छोड़ देना है थोड़ी देर के लिए, बार बार खोल के चेक नहीं करना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर आप मेरी चैनल पे नए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर करना। तीसरा पार्ट में मैंने ले लिया है और आधा स्पून मैंने उसमें भी eno डाल दिया है और इसके ऊपर हम डाल देंगे। एक गलती हो गई मेरे से कि ऊपर से मैंने डाल दिया है, आप ऊपर से बिल्कुल नहीं डालना, नहीं तो ये दोनों मिक्स हो जाएगा। तो ये हम ढक के रख देंगे। अभी इसको हम दस मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये अच्छे से हो जाएगा रेडी। अभी आप देख सकते हो कि ये रेडी हो गया है। इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे हम। तो ये साइड छोड़ रही है, मैं चप्पू की मदद से उसको खोल दूंगी थोड़ा सा। और ये इतना सॉफ्ट बना है कि आप देखोगे कि नीचे से थोड़ा सा हल्का सा निकल गया है, इतना सॉफ्ट ये बना है। तो आप देख सकते हो। उसके बाद मैंने इसको सीधा कर दिया है और इसमें एक छोंक लगाएंगे। तो यहाँ पे दो टेबलस्पून हम ऑयल ले लेंगे, उसमें हम आधी स्पून राई ले लेंगे और इसके साथ हम छः से सात कड़ी पत्ता ले लेंगे और उसके बाद हमने जो dhokla बनाया है उसके ऊपर ये चम्मच की मदद से डाल देंगे सब जगह पे अच्छे से। तो एकदम बढ़िया ये हमारा dhokla रेडी हो गया है। आप देख सकते हो लुक तो बहुत ही अच्छा है, खाने में इतना ही टेस्टी लगेगा। और सुबह में हमको टेंशन रहता है कि क्या नाश्ता बनाए, तो ये आप दस पंद्रह मिनट में ये बना सकते हो। अगर आपने चटनी पहले से बना के रखी हो तो आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, तो आप ये फटाक से बना सकते हो फ्रेंड्स। कोई गेस्ट आता है तो भी ये चटपटा लगेगा dhokla, तो आप ये घर पे इसी तरीके से बना सकते हो। इसको मैं सर्व कर दूंगी। तो लुक वाइज यम्मी टेस्टी ऐसा हमारा dhokla रेडी हो गया है। हमको इसके साथ चटनी भी नहीं चाहिए क्योंकि हमने लहसुन की चटनी ऑलरेडी अंदर ऐड कर दी है। तो ऐसे ही आप खा सकते हो। Thank you for watching. Bye bye, take care.